हेलो अमेजिंग पीपल, मैं हूं प्रति और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Trance Tarot 369 में। सो गाइज, आज जो हम करने वाले हैं थोड़ी डिफरेंट रीडिंग होने वाली है। सो, यहाँ पर आज हम देखेंगे कि आपके जो भी पर्सन है जो आपसे लेस कांटेक्ट में है या नो कांटेक्ट में है, किसी वजह से आप दोनों में अलगाव हो गया है और फिलहाल बातचीत बंद है या बातचीत बहुत ही कम है, ना के बराबर है, तो क्या वो आपको खुद से कांटेक्ट करेंगे, क्या वो आपसे मिलने की कोशिश करेंगे, आपको कोई मैसेज करेंगे या किसी तरह का कोई संपर्क स्थापित करने की कोशिश करेंगे या नहीं, ये सारी चीज आज हम यहाँ पर देखेंगे। ओके सो गाइज, यहाँ पर मैंने थ्री कार्ड्स रखे हुए हैं और आपकी सहूलियत के लिए यहाँ पर मैंने थ्री क्रिस्टल्स रखे हुए हैं। सो इंट्यूटिवली या जिस भी तरह से आप अपना कंसंट्रेट कीजिए और जो भी क्रिस्टल आपको अट्रैक्ट करता है या इंट्यूटिवली आपको लगता है कि इस क्रिस्टल के साथ ही आपका आंसर जो है छुपा हुआ है, तो आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं और वही आपका पाइल होगा। सो, यहाँ पर फर्स्ट रेड क्रिस्टल है, ब्लू क्रिस्टल है और यहाँ पर गोल्डन क्रिस्टल मैंने रखा हुआ है। आप चाहें तो अपनी आंखें बंद कर सकते हैं। आंखें खोलने के बाद जो पहला क्रिस्टल आपको अट्रैक्ट करेगा उसी में आपका आंसर हो सकता है। तो चलिए रीडिंग को करते हैं स्टार्ट। शुरू करेंगे crystal number one red crystal से। देखते हैं यहाँ पर क्या छुपा है। ऑलराइट, सो यहाँ पर गाइज हमारे पास पेज ऑफ वॉन्ड्स निकल कर आया है और पेज ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पर हमारे पास रिवर्स में है। सो, आपके जो भी पर्सन है जिनसे भी आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये आपको मैसेज करेंगे या कॉल करेंगे, तो गाइज थोड़ा डिसहार्टनिंग हो सकता है किसी किसी के लिए, लेकिन यहाँ पर जो है आपके जो पर्सन है वो थोड़ा डिटैचमेंट की फीलिंग में चले गए हैं। यहाँ पर आपसे इमोशनली थोड़ा सा खुद को दूर महसूस कर रहे हैं, मेंटल लेवल पर आपके साथ वन पेज पर नहीं आ पा रहे हैं। इनको कहीं पर ऐसी फीलिंग है कि आपके और इनके जो विचार हैं वो मिलते नहीं हैं, शायद आप दोनों का एक साथ आगे बढ़ पाना इस रिलेशनशिप में मुश्किल होगा, इस तरह के ख्याल इनके दिल में आ रहे हैं। जो फन, जो एक्साइटमेंट, जो लव ये आपके साथ पहले महसूस करते थे, शायद ये अब उस फीलिंग से बाहर आ चुके हैं और अब ये थोड़ा सा आपसे दूर जाने के बारे में सोच रहे हैं। इनको ऐसा लगता है कि ये रिलेशनशिप जो है शायद वर्कआउट नहीं करेगा और इसी कारण से, ऐसा नहीं है कि आपके बारे में सोच नहीं रहे हैं, सोच रहे हैं, लेकिन थोड़े से लॉजिकल ग्राउंड्स पर ज्यादा चले गए हैं और इनको लगता है कि इस रिलेशनशिप में अगर लॉजिकल होकर सोचा जाए तो इस रिलेशनशिप का आगे इनको कोई फ्यूचर नजर नहीं आ रहा है। सो, आपके सवाल का जवाब यहाँ पर क्या ये आपको कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे? तो गाइज यहाँ पर आ, समझ सकती हूँ थोड़ा प्रॉब्लम होगा आपको ये जवाब सुनने में, लेकिन ये जो है आपको कांटेक्ट करने के बारे में नहीं सोच रहे हैं, ना ही इस रिलेशनशिप को ये आगे बढ़ाने के बारे में सोच रहे हैं, बल्कि ये सोच रहे हैं कि किसी तरह से इस रिलेशनशिप को यहाँ पर एंड किया जाए ताकि इनके और आपके फ्यूचर के लिए बेटर होगा। इस तरह की सोच यहाँ पर इनकी मुझे दिखाई देती है। चलिए गाइज नेक्स्ट पाइल पर चलते हैं, pile number two. Alright guys, आपकी सहूलियत के लिए मैंने पाइल के टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाले हुए हैं, आप चाहें तो अपने डायरेक्ट पाइल पर जाकर अपना पाइल देख सकते हैं। Pile number two, queen of swords. Okay so guys देखिए यहाँ पर आंसर इज यस. यहाँ पर यस, आपके जो भी पार्टनर हैं वो आपके बारे में सोच रहे हैं, आपसे बात करने के बारे में सोच रहे हैं, चाहते हैं कि आपसे मिलकर कम्युनिकेशन करें, जो भी चीजें हैं उनको सॉर्ट करें। लेकिन यहाँ पर आ, आ, ये आपसे मिलने और बात करने के बारे में तो सोच रहे हैं, लेकिन ये कूल, काम और कंपोज्ड तरीके से बात नहीं होगी। ये जो है बहुत ही अग्रेसिव बात करने वाले हैं आपसे। ये भी हो सकता है कि ये अपनी बातचीत के दौरान आपको कुछ कटु शब्द कह दें जिससे कि आपको बुरा भी लग सकता है। आप दोनों की कॉन्वर्जेशन थोड़ी हॉट कॉन्वर्जेशन हो सकती है, थोड़े हॉट डिस्कशंस में बदल सकती है। ये भी हो सकता है कि ये आपको कुछ अपशब्द कह दें या कुछ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करें जो आपको पसंद ना आए। लेकिन गाइज आपकी इंफॉर्मेशन के लिए आपको बताना चाहती हूँ कि ये इंसान चाहे आपसे कितना भी गुस्सा करे, कितने भी आपको शार्प विटी कमेंट्स करेंगे, आपसे बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएंगे, हार्श हो जाएंगे, लेकिन इनके दिल में कुछ नहीं है, ये सिर्फ इनका गुस्सा है। इनको उस चीज़ से तकलीफ हो रही है कि आप इनसे दूर हैं, आप दोनों में अलगाव हो गया है, ये चीज़ इनको बहुत परेशान कर रही है और इनकी जो रेस्टलेसनेस है वो बढ़ती जा रही है। इस वजह से अपना गुस्सा जो है ये आप पर निकाल सकते हैं। तो जब भी आप इनसे बात करेंगे या ये आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे, आपको मैसेज करेंगे, आपसे मिलेंगे, तब आपको एक बात का ख्याल रखना है कि आपको थोड़ा सा कूल रहना है और कंपोज्ड रहना है और थोड़ा वाइसली एक्ट कीजिएगा, क्योंकि ये इंसान बहुत गुस्से में है इस वक्त और ये जब भी आपसे मिलेंगे तब अपना गुस्सा आप पर ज़रूर उतारेंगे। और आपके सवाल का जवाब कि क्या ये आपसे कांटेक्ट करेंगे, जी हाँ, ये आपसे बिल्कुल कांटेक्ट करेंगे। और ये ट्वेल्व डेज भी हो सकते हैं, ट्वेल्व वीक भी हो सकते हैं। ट्वेल्व मंथ्स बहुत ज़्यादा टाइम है, लेकिन ट्वेल्व वीक्स के अंदर अंदर यहाँ पर मैं आ, देख पा रही हूँ किसी महीने की बारह तारीख भी हो सकती है ये। और घड़ी में बारह बज रहे हों तब इनके कॉल या मैसेज आ जाएं, ऐसा भी पॉसिबिलिटी है।
ओके, अभी आप जब ये रीडिंग देख रहे हैं तब से बारहवें घंटे में या बारह मिनट में इनका कॉल या मैसेज आ जाए, ऐसी भी पॉसिबिलिटी यहाँ पर नजर आती है। ऑलराइट, सो गाइज, um, ये आपसे ज़रूर कांटेक्ट करेंगे, लेकिन ये थोड़े फिलहाल गुस्से में हैं तो आपको थोड़ा जो है इनका टेम्पर जो है वो थोड़ा आपको हैंडल करना पड़ेगा। चलिए पाइल नंबर थ्री पे आगे बढ़ते हैं। सो पाइल नंबर थ्री जिन्होंने गोल्डन क्रिस्टल चूज किया है, देखते हैं क्या निकल कर आया है। सुपर्ब। ऑलराइट, सो यहाँ पर आपके लिए निकल कर आया है the star, Aquarius. Okay, so guys देखिए यहाँ पर आ, क्या आपके जो पर्सन हैं वो आपसे मिलना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मुझे आप लोगों में से कई लोगों के लिए क्यों मुझे यहाँ पर ऐसा इंट्यूटिवली ऐसा फील मिलता है और ये कार्ड से मुझे बहुत सारे ऐसे एनर्जीज मिलते हैं कि आपने खुद स्टेप बैक किया है इस रिलेशनशिप से और आपने खुद अपने पर्सन को अपने से दूर किया है। आप में से कई लोगों ने खुद ही इनसे कांटेक्ट जो है ख़त्म किया है। यहाँ पर कुछ लोगों को कमिटमेंट का प्रॉब्लम है, इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर मिलते हैं। यहाँ पर गाइज देखिए आपके जो पर्सन है वो आपसे मिलना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, तड़प रहे हैं, किसी तरह से आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं। आप में से कुछ लोगों ने हर एक जगह इनको ब्लॉक करके रखा हुआ है। अगर रखा हुआ है तो प्लीज इनको अनब्लॉक कीजिए, क्योंकि ये आपसे एक्चुअली बात करना चाहते हैं, आपके साथ में अपनी ज़िंदगी स्पेंड करना चाहते हैं, इनसे जो भी गलतियां हुई हैं उन गलतियों पे ये काम करना चाहते हैं। जो भी बेस्ट पॉसिबल ये इस रिलेशनशिप को सुधारने के लिए कर सकते हैं वो ये अब करना चाहते हैं। एक सेल्फ रियलाइजेशन के साथ ये आपके पास वापस आना चाहते हैं। इनको महसूस हो रहा है इन्होंने जो गलतियां की है। आप में से कई लोगों ने गाइज यहाँ पर मैक्सिमम सेट ऑफ पीपल के लिए मुझे फीलिंग यहाँ पर मिलता है कि आपने खुद जो है इस रिलेशनशिप में यहाँ पर ऐसे बैरियर्स लगा रखे हैं, तो वो बैरियर्स को ये जो है सह नहीं पा रहे हैं। दूरियों से ये बहुत ज़्यादा इनको तकलीफ हो रही है। ये इंसान बस कैसे भी करके आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं और जो भी आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स हैं उन प्रॉब्लम्स पे काम करना चाहते हैं, प्रॉब्लम्स को सॉर्ट करना चाहते हैं। और गाइज um, ये जो इंसान है यहाँ पर मैं आपको मैक्सिमम twenty five to thirty days में ये इंसान आपके पास वापस आ सकते हैं। Twenty five to thirty minutes भी हो सकते हैं, twenty five to thirty hours भी हो सकते हैं। सो, यहाँ पर ये जो इंसान है बहुत ज़्यादा मतलब आप कह सकते हैं कि तड़प रहे हैं ये। इनको लग रहा है कि जितनी जल्दी हो सके ये आपसे आ जाएं, बात करें। इनको लग रहा है कि आप शायद समझ नहीं पा रहे हैं या इनको एक मौका और अगर मिलेगा तो ये चीज़ों को ठीक करेंगे। इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर मिलते हैं। तो क्या ये आपके पास वापस आएंगे? जी हाँ, बिल्कुल वापस आएंगे और एक प्रॉपर सॉलिड कमिटमेंट के साथ ये आपके पास आना चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं आपके साथ और बहुत ही प्रोडक्टिव तरीके से ही अपने रिलेशनशिप को आगे ले जाना चाहते हैं। और अब ये कोई गलती नहीं करना चाहते हैं।
इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर इस रीडिंग में मिलते हैं। सो गाइस फ़िलहाल के लिए यही थी आपकी छोटी सी प्यारी सी ब्यूटीफुल कलरफुल रीडिंग। अगर रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share. और मैं मिलूँगी आपको नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए bye bye and take good care of yourself.